आयूरवेद में ऐसे कई तेलों के बारे में बताया गया है जिनसे कई तरह के रोगों में रहत मिलती है इनी में से एक है यूकेलिप्टिस यानि की नीलगिरी का तेल यूकिलिप्टिस के तेल का इस्तिमाल एंटी बैक्टिरियल और एंटी सेप्टिक के तौर पर किया जाता है क्या आपको पता है कि इस तेल के इस्तिमाल से सेहत से जुड़ी कई तरह की समस्याइं दूर होती है तो चलिए आज आपको इस वीडियो में हम यूकिलिप्टिस तेल के फाइदों के बारे में बताते हैं यूकिलिप्टिस के तेल में एंटी बैक्टिरियल गुण होते हैं जो स्किन से जुड़ी हर तरह की अलर्जी को दूर करते हैं इसके इस्तعمال से आपको मुलाई मिस्किन तो मिलती ही हैं साथ ही आपके इसकिन के दाख भी खरत हो जाते हैं यूकिलिप्टिस तेल के इस्तेमाल से साइनस, कोल्ड फलू, गले में खराश की सबस्या के अलावा कई वायरल इंफेक्शन में भी रहत मिलती हैं यूकिलिप्टिस के तेल में मौझूद एंटी-फंगल गुणों की वज़े से इससे सभी तरह के इंफेक्शन्स भी खत्म होते हैं और इतना ही नहीं आपको टेंशन, सिर्दर्द और ठकान में भी इस तेल के इस्तेमाल से आराम मिलता है आपको बता दें कि इस तेल को अरोमा थेरपी में भी इस्तेमाल किया जाता है यूकिलिप्टिस ओयल में एंटी-इंफ्लमेटरी प्रॉपर्टी भी मौझूद होती है जिससे हर्पिस, छाले और दाने भी खत्म होते हैं एक इस्टडी में ये पाया गया है कि इूकिलिप्टिस में मौझूर एंटी-इंफ्लमेटरी गुणों की वज़े से इससे गठिया के दर्द, औस्टियो आर्थराइटिस और रोमेटोईट जैसी बीमारियों में भी आराम मिलता है इसके साथ है यूकिलिप्टिस के तेल से सर्दी खासी में भी आराम मिलता है सर्दी होने पर आप यूकिलिप्टिस तेल से बनी हुई चाय भी सकते हैं लेकिन अपनी शुदता की वज़े से सभी एसेंशन्शिल ओयल गाड़े होते हैं इसलिए आप इसकी दो-तीन बुन किसी हलके तेल जैसे कैश्टर ओयल या जैतून में मिलाने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा साथे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए टीवी नाइन भारतवर्श